ये है बाजी पासलकर जैसे वीरों के बलिदान से पवित्र हुई भूमि रोहिड़ा। आज हम रोहिड़ा की ट्रैक करने जा रहे हैं बाजारवाड़ी गांव से। पीछे जो दिख रहा है वही है रोहिड़ा और विचित्रगढ़, उसी का ट्रैक करने जा रहे हैं हम लोग। कल हमने केंजलगढ़ किया था, रायरी का प्लाटू किया था, आज हम जा रहे हैं रोहिड़ा या बिन्नी का किला। यहाँ जाने के लिए हमने यहाँ से शुरू किया है बाजारवाड़ी से। माइसेल्फ नारायण चौगले,
अनिल कसलकर।
प्रफुल्ल देशमुख, प्रकाश शितोळे,
न नम्रता चौगले।
चलो देखते हैं आगे का ट्रैक कैसा होता है। बहुत प्रसिद्ध था ये किला शिवाजी महाराज के टाइम में बांदल देशमुख के वजह से। रोहिड़ा किला के ट्रैक जब हमने शुरू की तो हमारे मन में एक ही सवाल उठ रहा था, इस किले को विचित्रगढ़ नाम क्यों दिया होगा। हम ऊपर जाने लगे तो सामने हमें नीचे के पहाड़ के चट्टान में कुछ गुफाएं दिख रही थी। जैसे हम ऊपर गए हमको लगा वहाँ केंजलगढ़ जैसा रहस्यमय सुरंग या चोर रास्ता होगा, लेकिन एक गुफाएं किले से बहुत ही नीचे थी। जब हम ऊपर पहुँचे तो हमें मिले यहाँ के लोकल गाइड चंद्रकांत। उन्होंने हमको पूरा किला घूम के दिखाया और पूरी जानकारी दी। हम लोग जब किले के सिरौले बुर्ज, जो छः बुर्ज में से एक है, वहाँ पहुँचे तो उन्होंने बताया यहाँ से एक गुप्त मार्ग था जो सिरौने गांव के तरफ पहाड़ है, उसके नीचे से बनाया था। चंद्रकांत हमें वो सुरंग रास्ता रहस्य में गुप्त मार्ग दिखाने के लिए राजी हो गए। वो किले के दरवाजे के बाहर आके उसी सुरंग के तरफ हम लोग जा रहे हैं। ऐसे ही रहस्यमय सुरंग के वजह से इस गढ़ को विचित्रगढ़ नाम दिया गया होगा। चलो हम सब दे, देखते हैं, आप भी सोच लेना। विचित्रगढ़ नाम रखने का हमारे मुताबिक कारण यही हो सकता है कि ऐसे सुरंग यहाँ बनाए थे। किले के बाहर सिरौले बुरुज के बाहर हम लोग आए हैं और यहाँ से नीचे जा रहे हैं। मेन गेट से 600 मीटर दूर आए हुए हैं। इस तरफ देखो नीचे सिरौले गांव दिख रहा है और आगे जाने का रास्ता बहुत ही कठिन है। हमारे अनिल कसलकर यहाँ तक पहुँच नहीं सके। रहस्यमय सुरंग इन्हीं पत्थरों के नीचे से ही बनाया हुआ था।
आगे जाएंगे तो एक छोटा सा खिन रास्ता है, वहाँ से आगे नीचे उतरते थे, लेकिन घूम के थोड़ा वापस आके इन पत्थरों के नीचे ये गुप्त मार्ग बनाया हुआ है। ये है ग्राउंड जीरो, जहाँ ये गुप्त सुरंग बनाया हुआ है। ये रोहिड़े किले से 200 मीटर तो दूर है। मैं अभी अंदर जा रहा हूँ, अंदर का नज़ारा देखने लायक है। ऐसे ही और सुरंग इस किले के तटबंदी में और बुरुज के अंदर बनाए हुए, ऐसा हमको चंद्रकांत ने बताया। हो सकता है कि इसी चोर रास्ते से जब भी कोई दुश्मन हमला करता होगा तो अंदर के सैनिक छुप के भाग निकलते होंगे या अंदर छुप जाते होंगे, बाहर आके पीछे से हमला करते होंगे। इन सब चीज़ों के वजह से जो भी दुश्मन यहाँ पहले आए होंगे उनको ये बहुत ही विचित्र लगा होगा और उसी के वजह से इस किले का नाम विचित्रगढ़ रखा होगा। वो देखते होंगे कि यहाँ के लोग कहीं गायब होते हैं, लेकिन उनको ये नहीं मालूम था कि ऐसे ऐसे यहाँ गुप्त रास्ते बनाए हुए हैं, टनल बनाए हुए हैं, सुरंग बनाए हुए हैं। आगे जाएंगे तो देखो दूसरे तरफ हम लोग तीस चालीस फीट का ये सुरंग है।
सह्याद्री में बने हुए बहुत सारे पहाड़ी किलों में कोई न कोई भुयारी सुरंग या गुप्त मार्ग, छुपा रास्ता बनाया गया होता ही है। धीरे धीरे हम लोग आगे जा रहे हैं। देशमुख ने अपना फ़ोन नीचे गिरा के तोड़ दिया है लगता है। इसी के वजह से दुश्मनों को यहाँ जितना बहुत मुश्किल होता था। आगे जाने के बाद में बाएं तरफ कुछ पत्थर लगा के रखे हैं खुले जगह पे। उस जगह से किले के तरफ जाने के लिए रास्ता था, ऐसे हमारे गाइड ने हमको बताया, जो अभी पत्थर लगा के बंद कर दिया गया है। हम लोग अभी सुरंग से बाहर निकलने वाले हैं, दूसरे तरफ आ गए हैं पहाड़ के। देखो कितना तकलीफ लिया होगा लोगों ने यह सुरंग बनाने के लिए। ऐसे दुर्गम जगह पे पत्थर तोड़ के कैसे बनाते थे क्या मालूम। ये देखो उसका मुंह दिख रहा है दूसरे तरफ का। हम
सुरंग से बाहर आके हम लोग वापस खिंड की तरफ जा रहे हैं ऊपर और उसके बाद में किले की तरफ जाएंगे। आप तो सोच रहे होंगे इन पत्थरों में इनको क्या दिखाई दिया, लेकिन हम ट्रैकर के लिए ये बहुत बड़ी मेजबानी है कि हमको यहाँ इतना बड़ा सुरंग मिला। आप, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल Namrata's Wholesome Mantra को। और हमने जो तर्क लगाया था कि इसीलिए विचित्रगढ़ बोलते होगे रोहिड़ा किले को, तो आपकी राय भी ज़रूर कमेंट में डाल देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपकी अभी हम लोग विदा लेते हैं।